बड़े विद्वानों द्वारा बताए गए ध्यान रखने योग्य कुछ ज़रूरी बातें थोड़ा समय निकाल कर ज़रूर सुनें। नंबर एक, अगर आपकी भी हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है तो समझ जाना चाहिए कि शरीर में कैल्शियम की कमी हो रही है। कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए पर्याप्त मात्रा में दूध, दही, पनीर आदि का सेवन करना चाहिए। नंबर दो, अगर आपके हाथ पैर में कंपन होने की समस्या रहती है तो आप रात के खाने के बाद लौंग चबाकर गर्म पानी पी लें, जल्दी आपको फ़ायदा मिलेगा। नंबर तीन, आलू का उबला हुआ पानी बालों में लगाने से बाल सफ़ेद नहीं होते हैं। आज से आप उबले हुए आलू का पानी फेंकेंगे नहीं, बल्कि इसका इस्तेमाल करेंगे। नंबर चार, यदि आप मोटापे से परेशान हैं और आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो इसके लिए अदरक और नींबू का रस बराबर मात्रा में मिलाकर पीने से मोटापा जल्दी कम होता है। नंबर पाँच, यदि गले की खराश से परेशान हैं तो उसके लिए चॉकलेट खाएं। नंबर छः, यदि आप बार-बार किडनी स्टोन और मूत्र जलन से परेशान हैं तो इसके लिए नारियल पानी का सेवन करें। नंबर सात, खाने के बाद गुड़ का सेवन करना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। प्रतिदिन गुड़ का किसी न किसी रूप में प्रयोग करने से एनीमिया का खतरा नहीं रहता है। नंबर आठ, खाना खाने के बाद भारीपन महसूस होता है तो आप गर्म पानी में काला नमक और नींबू मिलाकर पी लो, आराम मिलेगा। नंबर नौ, ज़्यादा गर्म चाय पीने से दांत खराब होते हैं, इसलिए हमेशा चाय थोड़ी ठंडी पीनी चाहिए। नंबर दस, ज़्यादा नमक का इस्तेमाल करने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या बढ़ सकती है। नंबर ग्यारह, शरीर के किसी भी हिस्सों पर मोच आ जाए तो बर्फ़ के टुकड़ों से मालिश करनी चाहिए, इससे आराम मिलता है। नंबर बारह, यदि आप खांसी से परेशान हैं तो उसके लिए भुने हुए चने का सेवन करें। नंबर तेरह, गुलाब का फूल सूंघने से डिप्रेशन कम होता है। नंबर चौदह, खीरे का सेवन करने से दिल की धड़कन नॉर्मल रहती है। नंबर पंद्रह, खाना खाने के बाद बदहज़मी या खट्टी डकार आने की समस्या है तो खाने के साथ प्याज और नींबू निचोड़कर खाना चाहिए, इससे बदहज़मी नहीं होती है। नंबर सोलह, आम का ज़्यादा जूस पीने से यूरिक एसिड की बीमारी हो सकती है। नंबर सत्रह, रात को सोने से पहले मुंह में इलायची रख लिया करो, मुंह से कभी भी बदबू नहीं आएगी।
नंबर अठारह, खाना खाने के तुरंत बाद सोने वाला व्यक्ति जल्दी बूढ़ा होता है। नंबर उन्नीस, गर्म दूध पीने के बाद तुरंत पानी पीने से व्यक्ति को खांसी की समस्या हो सकती है। नंबर बीस, हिचकी लगातार आ रही है तो एक लौंग पानी के साथ खा लें, ऐसा करने से हिचकी रुक जाती है। नंबर इक्कीस, नाखून दांतों से नहीं काटने चाहिए, ऐसा करने से दिमाग कमज़ोर होता है। नंबर बाईस, बकरी का दूध पीने से थकान नहीं होती है। नंबर तेईस, खाना खाने के तुरंत बाद पानी ना पिएं, ऐसा करने से व्यक्ति को मोटापा की समस्या हो सकती है। नंबर चौबीस, काजू का सेवन करने से नज़र और दिमाग तेज होता है। नंबर पच्चीस, अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता है। नंबर छब्बीस, गले में मछली का कांटा फंस गया हो तो गुड़ का सेवन करना चाहिए। नंबर सत्ताईस, यदि आपके पेट में गैस बनती है तो आधा चम्मच दालचीनी का चूर्ण गुनगुने पानी के साथ खा लें, गैस बनना बंद हो जाएगा। नंबर अट्ठाईस, बासी रोटी खाने से दांतों में ठंडा गर्म लगने की बीमारी दूर हो जाती है और दांत मजबूत रहते हैं। नंबर उनतीस, अगर आपके लीवर में कमज़ोरी है तो साबूदाने का सुबह शाम इस्तेमाल करें। नंबर तीस, नींबू की पत्तियों को कुचलकर सूंघने से सर का दर्द ठीक हो जाता है। नंबर इकतीस, सुबह उठकर आंखों पर ठंडे पानी के छींटे मारने से आंखों और दिमाग को ठंडक मिलती है। नंबर बत्तीस, अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरा 18 साल जैसा नज़र आए तो गोभी और दही की मलाई मिक्स करके खाया करें। नंबर तैंतीस, अगर आपको कमज़ोरी महसूस होती है तो काजू का सेवन करें। काजू शरीर की कमज़ोरी को दूर करके शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।